बहुत पुरानी बात है विजेगर नाम का एक राज्य था जो पहाड़ियों के बीच में बसा हुआ था और बहुत सुन्दर था उस राज्य में ब्रह्मा नाम का एक बहुत बहादुर नौजवान रहता था उसके पास एक जादुई घोड़ा था जो बहुत प्यारा था एक बार विजेगर राज्य पे एक बहुत खतरनाप मायावी राक्षष ने हमला कर दिया और पूरे राज्य को तहस नैस करके राजकुमारी दुर्गावति को उठा ले जाता है चारों तरफ हाहाकार मर जाता है राजा अपने सैनिकों को आदेश देता है सेने पती वो मायावी राक्षष ने करो वो राक्षष राजकुमारी दुर्गावति को उठा ले गया है जल्दी से सबी दिशाओं में अपने सैनिकों को भेजो और राजकुमारी को सुरक्षित राजमहल ले कराओ जी महाराज मैं अभी सैनिकों को बेशता हूँ और मैं खुद भी जा रहा हूँ जल्दी करो गुराक्षस राजकुमारी को नुकसान पहुंचा सकता है जी महाराज सेनापती तुरंथ सैनिकों को आदेश देता है सैनिक निकल जाते हैं पूरे दिन दूनने के बाद सेनिकों को कोई सुराग नहीं मिलता, अगले दिन. सेना पती, क्या हुआ? कुछ पता चला राजकुमारी का? नहीं महराज, सेनिकों ने पूरे राज्य में दून रहा है, पर राजकुमारी का कहीं नहीं पता चला. सेना पती सारे राज्य में ये घोशना करवा दो कि जो राजकुमारी को सही सलामत लेकर आएगा उसे उपहार स्वरूप एक लाख स्वन मुद्राएं दी जाएंगी राजा की खोशना के बाद पूरे राज्य में सब लोग अपने अपने तरीकी से राजकुमारी को डूडने लग जाते हैं ये बात ब्रह्मा को भी पता चलती है ब्रह्मा और उसका दोस्त सत्या दोनों जंगल के किनारे बैठे होते हैं ब्रम्मा राजकुमारी को मायवी राक्षसी उठा ले गया है पर राजा जी ने राजकुमारी को ढूंड कर लाने वाले को एक लाख स्वन मुद्राई देने की घोशना की है सत्या स्वण मुद्रा से जरूरी है राजकुमारी को ढूनना ये हमारे राज्जी की इज्जत का सवाल है बात तो तुम सही कह रहे हो ब्रह्मा मुझे लगता है मयावी राक्चस राजकुमारी को पहाडी के उस पार काली घाटी में ले गया होगा क्योंकि वहाँ कोई जाता नहीं है पर तुम वहाँ जाओगे कैसे और वो जगा बहुत खतनाक है सुना है सत्या मैं जाओंगा और अपना जादुई घोड़ा कब कामाएगा ब्रह्मा अपने जादुई घोड़े को मन में याद करता है और तुरंट उसका घोड़ा उसके सामने आ जाता है ब्रह्मा अपने तलवार के साथ जादुई घोड़े पर सवार होता है और गोड़े को काली घाटी में ले जाने को कहता है घोड़ा थोड़ी दूर दोड़ता है और वे हवा में उड़ने लगता है कुछ पल में वो काली घाटी में पहुँच जाता है जादोई घोड़े हमें राजकुमारी को ढूनना है समय पहुत कम है जादोई घोड़ा समझ जाता है और तेजी से इधर उधर चारों तरफ भागते हुए राजकुमारी को डूड़ता है खोड़ी देर में उन्हें एक बड़ी सी गुफा दिखाई देती है जादोई घोड़े उस गुफा की तरफ चलो मुझे लगता है उस मयावी राख्चस ने राजकुमारी को उसी गुफा में कैद कर रखा होगा जादोई गोड़ा तुरंट उस गुफा के दरवाजे के पास पहुचता है और ब्रह्मा अपनी दलवार हाथ में लेते हुए वो गोड़े से नीचे उतरता है तुम यही रुको मैं देख के आता हूँ कि अंदर कोई है क्या ब्रह्मा जैसे ही अंदर पहुचता है क्या देखता है चारो तरफ हट्डियों का धेल लगा है थोड़ा और आगे बढ़ने के बाद उसे एक खंबे से राजकुमारी बंदी हुई दिखाए देती है वे तुरंट राजकुमारी के पास पहुचता है राजकुमारी मेरा नाम भ्रह्मा है मैं आपके राज्य से आपको बचाने आया हूँ भ्रह्मा धीरे बोलो वो मायवी राक्षस अभी यहां से गया है आसपास ही होगा ठीक है राजकुमारी मैं आपको खोलता हूँ और धीरे से हम बहार निकल के भाग जाएंगे लेकिन हम भागेंगे कैसे मायवी राक्षस तो बहुत कदर नाक है राजकुमारी आप चिंता ना करें अपने पास भी जादुई घोड़ा है धीरे धीरे गुफा से बाहर निकलते हैं और घोड़ी के पास पहुँचने वाले ही होते हैं कि तभी वहाँ मायवी राक्षस आ जाता है अरे तुम कोन हो वो दाजकुमारी को ले जाने की हिम्मत कैसे की दोनों डर जाते हैं ओए मायवी राक्षस दूर हो जा और हमें जाने दे नहीं तो मैं तुझे मार दूँगा हाँ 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 तू मुझे मारेगा चल आज मैं तुम्हारा लंच करता हूँ और वो ब्रह्मा की तरफ दीरे दीरे पड़ता है तभी ब्रह्मा अपनी जादुए गोड़े को बुलाता है और उस पे बैट कर मायवी राक्षत पर हमला करता है कुछ देर लड़ाई चलती है और अंत में ब्रह्मा राक्षत को मार देता है राजकुमारी ये सत देखकर आश्चेरी चेकित हो जाते हैं और ब्रह्मा की बहादुरी पर मुवित हो जाते हैं ब्रह्मा तुमने तो राक्षस को मार दिया, तुम तो बहुत भादुर हो। आपका धन्यवाद राजकुमारी, चलिए आपको राजमहल लेके चलता हूँ, वहाँ सब परिशान होंगे। ब्रह्मा और राजकुमारी दोनों जादुई घोडे से उड़ते हुए राजमहल पहुँच जाते हैं। महाराज, मुझे च्छमा करिये, मैं कोई उपहार नहीं ले सकता। राजकुमारी की जान बचाना मेरा कर्तव्य था और मैंने अपने कर्तव्य का पालन किया है। इतनी बड़ी बात पर सब लोग कानाफुसी करने लगे। तभी राजकुमारी राजा के पास जाकर उनकी कान में कुछ कहती है। मैं इस नौजवान के बातों से बहुत प्रशन हुआ। इसकी बहादुरी तो सब ने देखी लिया और अब मैं इसको अपने देश का उत्रा यदिकारी घोसित करता हूँ। और इसका विवा राजकुमारी दुरगावती के साथ करने का आदेश देता हूँ। इस तरह दोनों की शादी बड़ी धूमधाम से होती है और सब लोग खुशी-खुशी से रहने लगते हैं।